तो इस वीडियो के देखने के बात दोस्तों आपको मारूती सुजुकी बलेनों का जो नया मॉडल है ना उसके रिगार्डिंग आपको complete information मिल जाएगे तो सबसे वेले आप ये images देख सकते हो तो ये जो images है ना ये मैंने आपको अपने पुराने वीडियो में भी दिखाया थे तो ये जो actual design है वो आपको new बलेनों के अंदर देखने को मिलेगे और सबसे वेले जब मैंने ये images देखे तो मैं ज्यादा excited नहीं था विकाज मैंने सोचा कि यार ये normal सा facelift होगा अंदर आपको वह outdated features और outdated interior रही देखने को मिलेगा लेकिन जब मैंने ये interior वाली image देखे ना तो मेरा जो पूरा नजर यह है मारूती सुजुकी को लेकर वो completely बदल गया तो new बलेनों के अंदर आपको बहुत सारी new चीज़े मि अबी मिलने वाली है तो जिन्होंने भी अभी बुक किया है ना अन ओफिशली उनको ये गाड़ी बहुत चल देखने को मिलेगी बाकि आप डेट भी देख सकते हो January 24 करके लिका है यानि कि मैने दो मैने के अंदर आपको ये जो गाड़ी है ना वो आपको अपने nearest Nexa showroom के अ ये बहुत सारे लोगों को पसंद आने वाली है आपको नए revised headlamps मिलते हैं जो की पुराने वाली CR से काफी ज़्यादा match करते हैं नए आपको bumper मिलता है ने आपको grill मिलता है और इसका जो overall presence है ना सामने से मुझे personally काफी ज़्यादा सही लगा और इसके जो lights होंगे ना वो आ बात कर लेते हैं कि जैसे कि engine options आपको किस तरह की देखने को मिलेंगे अभी जो parent बलेन हो है ना उसके अंदर आपको 1.2 liter वाला k2lb engine as well as k2lc वाला जो engine है वो offer किया जा रहा है और यह separate variance में आपको मिलता है तो नई बलेन हो के अंदर आपको के वल जो है 1.2 liter वाला k2lc व बलती है यह engine दोस्तों काफी जादा reliable है इसके अंदर आपको काफी अची refinement मिलती है efficiency भी इसके अंदर काफी अची है लेकिन एक चीज जो यह engine miss out करता है वो है performance मतलब overall performance इस engine की काफी जादा बढ़िया है लेकिन फिर भी एक जो turbo वाली feel होती है ना एक जो low and torque वगरा होता ह वो चीज वो आपको एक naturally aspirated engine के अंदर नहीं मिल पाती है तो इस कमी को दूर करने के लिए दूस्तों मारूती सुजुकी न्यू बलेनो के अंदर एक वन लीटर वाला turbo petrol engine भी दे सकता है इसके काफी सारी जो leaks है ना वो मैंने काफी सारे website के अंदर भी देखे थे तो बलेनो gearbox की बार में बात करो तो अभी वाले बलेनों के तरह आपको 5-speed का manual transmission as well as 4-speed का जो CVT gearbox है वो offer किया जाएगा top model के अंदर paddle shifters भी आ सकते हैं लेकिन फिर भी मैं इसके बार में completely sure नहीं हो इसके अलावा दोस्तो अगर मैं बात करो features की बार में तो इस गाड़ी के अंदर आपको features बहुत सारे मिलेंगे अभी कुछ missing features जैसे कि पीचे जो है rare AC vents देखने को मिलेंगे आपको नया updated MID देख किया जाएगा जिसके अंदर आपको बहुत सारे features मिलेंगे साथ में जो audio quality होगी इसकी उसको भी overall improve किया जाएगा और safety features जैसे कि आपको बलेनों के अंदर कोई भी ESP वाला feature ये कुछ नहीं मिलता था तो ESP वाला feature आ सकते हैं और top model के अंदर दोस्तो six airbags का जो option है वो भी आ सकता हैं ऐसे कुछ लीक जो है मुझे कुछ websites के अंदर देखने को मिलेते हैं तो बहुत सारे features हैं वो आप expect कर सकते हैं न्यू बलेनों के अंदर बस आपको एक दो महीने का wait करना पड़ेगा और बाद में जो है company officially इसको launch कर देगी और साथ में दूस्तों मुझे एक और ची वागनार उनकी जो crash test rating है ना global NCAP के अंदर वो काफी दाधा कम है जो की expectation से काफी दाधा कम थे और इसी वज़े से social media में काफी सारी जो लोग है ना safety को लेकर मारूती सुजुकी को criticize करते हैं तो इस चीज़ को avoid करने के लिए इस चीज़ को improve करने के लिए मारूती सुजुकी बलेनो को as a safer car बनाने की कोशिश कर रहा है तो crash test rating वो आपको NCAP के अंदर थोड़ी अच्छी देखनी को मिल सकती है बाकि इसके बार में मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहता गाड़ी आने दो उसकी टेस्टिंग होने दो टेस्टिंग होने के बात जो है हम इसके बार में ब बलेनो के अंदर भी देखने को मिलेगा जब उसका नया facelift model launch होगा और इसकी जो top model वाली price होगी न वो आपको लगबग 10-11 lakh रुपीज जो है एक showroom देखने को मिल सकती है तो इसलिए दोस्तों अगर आप में से किसी ने भी बलेनो को ऐसे book किया है या फिर book करने के बार मे अगर आप सोच रहे हो तो मैं कहूंगा कि आप एक दो मेना रुख जाओ न्यू बलेनो का जो है आप वेट करो अगर आपको वो गाड़ी पसंद नहीं आती बाइचांस मान लो कि आपको न्यू बलेनो का जो है वो design उतना पसंद नहीं आता तो पुरानी वाली जो बलेनो ह करते हो तो रुख जाओ न्यू बलेनो का वेट करो बाकि फेबरारी एंड तक या फिर मार्च के मीड में जो है इस गाड़ी को officially जो है company launch कर देगी और मुझे कुछ ऐसे भी कबर मिली है कि काफी सारे जो डीलर्शिप्स है ना नेकसा डीलर्शिप्स वो अन ओफिशल बुक करने का मन करें तो चैनल को भी जो है आप सब्सक्राइब कर सकते हो तो इसी की साथ चले मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के अंदर तब तक के लिए गुडबाई एंड टेक केर